Hey guys and welcome back to another video. आज की वीडियो का टॉपिक है eight upcoming Tata cars in 2023 and 2024। 2023 और 24 में आने वाली नई आठ गाड़ियाँ क्या Price रेंज पे आएंगी, क्या पावर रहेगी, क्या Features रहेंगे और इन गाड़ियों का लॉन्च कब होगा। तो अगर इसमें से कोई एक पर्टिकुलर गाड़ी आपको पसंद आए तो कमेंट सेक्शन पे लिख दीजिएगा, मैं एक वीडियो बना दूंगा। लिस्ट में पहली गाड़ी होने वाली है टाटा की तरफ से आने वाली अल्ट्रोस रेसर एडिशन। ये गाड़ी 2023 के ऑटो एक्सपो में दिखाई गई थी और ये टाटा अल्ट्रोस का एक स्पोर्टियर वेरिएंट है। जिन लोगों को अपनी गाड़ी में एवरेज से ज़्यादा स्पीड से प्यार है उन लोगों के लिए ये गाड़ी बेस्ट रहने वाली है। इस गाड़ी का लॉन्च इंडियन मार्केट में अभी दिसंबर 2023 तक हो जाएगा। गाड़ी की एक्स शोरूम Price 10 लाख रुपए रखी गई है। गाड़ी के अंदर आपको एक 1.2 लीटर का टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन देखने मिलता है जो कि 120 bhp और 170 Nm का टॉर्क बना के दे रहा है और एक 6 स्पीड मैनुअल गियर बॉक्स के साथ देखने मिल रहा है। इस गाड़ी का जो इंजन है वो एक Hyundai Creta से ज्यादा पावर बनाता है। गाड़ी के अंदर आपको शानदार Features भी देखने मिल जाएंगे जैसे कि रेसिंग स्ट्राइप्स, एक बढ़िया फ्रंट एग्रेसिव लुक और एक इलेक्ट्रॉनिक सनरूफ जैसे अच्छे ऑप्शंस। इस गाड़ी का लॉन्च जैसे कि मैंने पहले बताया दिसंबर 2023 में हो जाएगा। लिस्ट में नेक्स्ट गाड़ी हो जाएगी टाटा की तरफ से आने वाली Tata Sierra EV. Tata Sierra EV अभी ऑटो एक्सपो में दिखाई गई थी। इस गाड़ी में आपको काफ़ी ज़्यादा शानदार Features मिलने वाले हैं और इस गाड़ी में आपको एक पेट्रोल इंजन भी देखने मिलेगा। गाड़ी की प्राइसिंग की बात करूं तो नॉर्मल पेट्रोल वेरिएंट स्टार्ट होंगे आपके तकरीबन 25 लाख रुपीस से, वहीं ईवी वेरिएंट चालू होंगे आपके 28 लाख रुपीस से। इंजन प्रोफाइल की बात करूं तो आपको एक 1.5 लीटर का टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन देखने मिल रहा है जो कि 170 bhp की पावर बना रहा है, साथ ही साथ 280 Nm का टॉर्क बना के देगा। इसकी पेयरिंग आपकी एक new 6 speed DCT gear box के साथ देखने मिलेगी। वहीं इस गाड़ी के ईवी वेरिएंट की बात करूं तो ईवी वेरिएंट में आपको फोर इंटू फोर का ऑप्शन भी देखने मिलेगा और एक 65 किलोवाट्स का बैटरी पैक देखने मिल रहा है जो कि आपकी गाड़ी को 400 टू 50 किलोमीटर टू 500 किलोमीटर की रेंज देगा, जो कि इस गाड़ी के हिसाब से बहुत ही सही रहने वाली है। गाड़ी में बाकी Features की बात करूं तो इस गाड़ी का लुक काफ़ी ज़्यादा सिमिलर होगा आपके डिफेंडर से। गाड़ी के फ्रंट में अभी भी आपको स्प्लिट एलईडी डिज़ाइन देखने मिल रही है। ये गाड़ी भी टाटा के ओमेगा प्लेटफॉर्म पे ही आएगी और इस गाड़ी में और बताया जाए तो आपको पैनोरामिक सनरूफ, एडास और ये सब Features तो एक बेस मॉडल में ही देखने मिलेंगे। लिस्ट में नेक्स्ट गाड़ी हो जाएगी टाटा की तरफ से आने वाली न्यू टाटा हैरियर फेसलिफ्ट। ये गाड़ी ऑलरेडी इंडियन मार्केट के लिए अनवेल हो गई है और इस गाड़ी में कुछ शानदार Features आने वाले हैं। इस गाड़ी की आप बुकिंग करा सकते हैं ट्वेंटी वन थाउजेंड रुपीज़ दे के। गाड़ी की स्टार्टिंग Price रखी है 16 लाख रुपीज़ और इस गाड़ी का टॉप एंड मॉडल जा रहा है तकरीबन 22 लाख रुपए तक। गाड़ी में आपको बहुत बढ़िया एक 2 लीटर का डीजल इंजन देखने मिल रहा है जो कि अभी भी 160 bhp साथ ही साथ 350 एनएम का टॉर्क बना के दे रहा है, जो कि इस गाड़ी के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। गाड़ी के इंटीरियर में बहुत ज़्यादा मेजर चेंजेस आए हैं। आपको टॉप एंड मॉडल में एक 12.3 इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने मिलता है, फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने मिलता है, two spoke illuminating steering wheel देखने मिलती है, वेंटिलेटेड सीट्स देखने मिल जाती हैं और गाड़ी में आप एडास वगैरह भी आपको आराम से देखने मिलता है। तो ऑल ओवर ये गाड़ी काफ़ी ज़्यादा शानदार है। पर्सनली स्पीकिंग अगर आपको एक अच्छी एसयूवी चाहिए तो आप इस गाड़ी को बुक करा सकते हैं, क्योंकि पहले जो आपको डिसएडवांटेज मिलते थे इंटीरियर के टाटा में, अब वो आपको नहीं मिलेंगे और इनकी सर्विस भी अब धीरे धीरे ठीक हो रही है। लिस्ट में नेक्स्ट गाड़ी हो जाएगी Tata Punch EV. Tata Punch EV Indian roads पे कई बार दिखी है। इस गाड़ी का लॉन्च होगा इंडियन मार्केट में दिसंबर तक। गाड़ी की प्राइसिंग की बात करूं तो ये गाड़ी स्टार्ट होगी तकरीबन 9 लाख रुपए से और टॉप एंड मॉडल जाएगा इस गाड़ी का तकरीबन 12 लाख रुपए तक। अपडेट्स की बात करूं तो इस गाड़ी के फ्रंट फीचर में थोड़ा बहुत अपडेट आपको देखने मिलेगा। इंटीरियर में हो सकता है आपको एक नया इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने मिल जाए। वहीं इस गाड़ी के बैटरी पैक की बात करूं तो इस गाड़ी में आपको सेम बैटरी पैक देखने मिलेगा जो कि जिप्ट्रॉन का रहेगा। वहीं रेंज की बात करी जाए तो ये गाड़ी आपको 325 किलोमीटर टू 375 किलोमीटर की रेंज दे देगी। एक सिटी ईवी कार के हिसाब से ये गाड़ी बहुत ही ज़्यादा शानदार रहेगी। वहीं इस गाड़ी के सेफ्टी फीचर्स की बात करी जाए तो टाटा तो वैसे काफ़ी ज़्यादा सेफ गाड़ी है। इस गाड़ी के ईवी मॉडल में आपको बेस मॉडल में छः एयरबैग देखने मिल जाएंगे और हो सकता है इस गाड़ी के टॉप एंड मॉडल में एडास देखने मिल जाए, बट एडास होना कोई एक कंपलसरी नहीं होता गाड़ी की सेफ्टी के लिए। छः एयरबैग भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे ऑप्शंस रहते हैं। लिस्ट में नेक्स्ट गाड़ी हो जाएगी एक वो गाड़ी जो कि आने वाली है Hyundai Creta का मार्केट ख़त्म करने के लिए। That's right guys, I am talking about the Tata Curvv. Tata Curvv को लोग बहुत टाइम से वेट कर रहे हैं। रीज़न because ये गाड़ी डायरेक्ट राइवल करेगी Hyundai Creta और Kia Seltos जैसी गाड़ियों से। इस गाड़ी की प्राइस रेंज की बात करी जाए तो वो भी स्टार्ट होगी साढ़े दस लाख रुपए से और टॉप एंड मॉडल जाएगा सत्रह लाख रुपए तक। ये सब कॉम्पैक्ट एसयूवी गाड़ी आने वाली है। इस गाड़ी के अंदर आपको एक 1.2 लीटर का टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन देखने मिल रहा है जो कि 123 bhp और 250 एनएम का टॉर्क बनाएगा और एक न्यू 1.5 लीटर का टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन भी देखने मिलेगा जो कि थोड़ा सा ज़्यादा पावरफुल रहेगा। इस गाड़ी के इंटीरियर की बात करूं तो इंटीरियर इस गाड़ी का काफ़ी ज़्यादा सिमिलर होगा न्यू टाटा हैरियर से, बट प्राइसिंग में इसलिए चेंजेस आएगा क्योंकि इस गाड़ी का साइज थोड़ा सा छोटा रहेगा। ये गाड़ी आएगी टाटा के अल्फा आर्किटेक्चर प्लेटफॉर्म पे, जिस पे आपकी सब कॉम्पैक्ट एसयूवीज बनाई जा सकती हैं। वहीं इस गाड़ी के Launch date की बात करूं तो ये गाड़ी आपको देखने मिलेगी इंडियन मार्केट में Jan 2024, means first half of 2024 में। लिस्ट में नेक्स्ट गाड़ी हो जाएगी टाटा की तरफ से आने वाली एक न्यू ईवी गाड़ी जो कि इंडिया की मोस्ट अफोर्डेबल ईवी गाड़ी रहेगी।
That's right guys, I am talking about the new Tata Nano next generation EV model. अब ये गाड़ी पहले एक पिक्सल नाम से आने वाली थी, बट अनफॉर्चुनेटली इंडिया में कोविड लग गया और इस गाड़ी का डेवलपमेंट हो नहीं पाया। बट ये गाड़ी अब और भी ज़्यादा डेवलप्ड होगी, इंडियन मार्केट में आएगी। स्टार्टिंग रेट होगी इस गाड़ी की तकरीबन साढ़े आठ लाख रुपए का। इस गाड़ी में आपको एक पेट्रोल इंजन का भी ऑप्शन देखने मिलेगा जो कि वन लीटर का three cylinder naturally aspirated petrol engine रहेगा, जो कि 56 bhp साथ ही साथ 82 Nm का टॉर्क बनाएगा। और आपको एक बढ़िया ईवी पैक भी इस गाड़ी में देखने मिल जाएगा जो कि बहुत ज़्यादा लंबी रेंज नहीं देगा। मैक्स टू मैक्स ये गाड़ी आपको 220 टू 250 किलोमीटर की रेंज देगी। बट इस गाड़ी की प्राइसिंग की बात करूं तो वो भी प्राइसिंग आपकी कम ही रखी गई है। सेम इस गाड़ी के लॉन्च की बात करूं तो ये गाड़ी भी आपको मिड 2024 में दिखाई देगी। सो फरवरी टू मार्च 2024 में आपको ये गाड़ी इंडियन मार्केट के लिए नजर आ जाएगी। लिस्ट में नेक्स्ट गाड़ी होने वाली टाटा की तरफ से आने वाली एक सेडान गाड़ी जिसका नाम रखा गया है टाटा पेरेग्रीन। टाटा पेरेग्रीन एक फुल साइज लग्जरी एसयूवी होगी जो कि अच्छे खासे मार्केट में आएगी। गाड़ी की प्राइसिंग की बात करूं तो गाड़ी की प्राइसिंग भी थोड़ी सी अच्छी ही रहने वाली है। ये गाड़ी स्टार्ट होगी तकरीबन 12 लाख रुपए से और टॉप एंड मॉडल जाएगा 16 लाख रुपए तक। ये गाड़ी होंडा सिटी और ह्युंडई वरना वाले मार्केट में कम्पीट करेगी। गाड़ी के इंजन प्रोफाइल की बात करूं तो आपको एक न्यू 1.5 लीटर का हाइब्रिड पेट्रोल इंजन देखने मिलेगा जो कि 115 bhp साथ ही साथ 180 Nm का टॉर्क बनाएगा। गाड़ी की एवरेज की बात करूं तो ये गाड़ी तकरीबन आपको 24 से 26 kmpl का एवरेज देगी। एक ईवी गाड़ी होने के कारण ये गाड़ी काफी ज्यादा शानदार पावर भी प्रोड्यूस कर सकती है। ईवी मीन्स मेरा मतलब था हाइब्रिड गाड़ी के हिसाब से। वही इंटीरियर प्रोफाइल की बात करूं तो इंटीरियर में भी आपको फुल ऑन लग्जरी देखने मिल जाएगी और साथ ही साथ एडास जैसे शानदार सेफ्टी फीचर्स भी देखने मिलेंगे। बट इस गाड़ी के लॉन्च की बात करूं तो अनफॉर्चुनेटली इस गाड़ी का लॉन्च काफी लेट होने वाला है इंडियन मार्केट में। ये गाड़ी आपको मार्च 2024 तक दिखाई देगी। सो होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आई हो। इसमें अगर आपको कोई भी गाड़ी पे एक पर्टिकुलर वीडियो चाहिए हो तो कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा, मैं वीडियो बना दूंगा।